स्वागत है स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि cannon ball is fired with a velocity 200 metre per second at an angle of 60 degree with the horizontal. तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। एक तो ले लेते हैं एक्स एक्सिस और एक हम ले ले रहे हैं वाई एक्सिस, और एक cannon ball को फायर किया गया कितना वेलोसिटी से, 200 मीटर पर सेकेंड, 200 मीटर पर सेकेंड, कितना एंगल पे, 60 डिग्री के एंगल पे। तो ये कुछ इस तरह से जा करके ऐसे नीचे गिरेगा, ठीक है। तो एक तरह का प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा। At the highest point of its flight, जब ये अपने हाईएस्ट पॉइंट पे था, हाईएस्ट पॉइंट कहने का मतलब हो गया कि जब ये यहाँ पर था तो क्या हुआ कि it explodes into three equal fragments, तो तीन अलग-अलग भाग में बढ़ गया। तो सपोज करो कि इसका मास हम मान लेते हैं थ्री एम, तो ये तीन अलग-अलग पार्ट में बट गया और इक्वल पार्ट में, मतलब सबका मास कितना हो जाएगा एम करके। तो एक बड़ा सा cannon ball था जिसको फायर किया गया 200 मीटर पर सेकेंड से 60 डिग्री पे, तो अपना हाईएस्ट पॉइंट पे जाके ये तीन अलग-अलग पार्ट में टूट चुका है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। On one going vertically upward, तो इनमें से एक पार्ट ऊपर जाता है कितना से, 100 मीटर पर सेकेंड से। The second one falling vertically downward, जो दूसरा वाला है वो नीचे जाता है कितना से, 100 मीटर पर सेकेंड से। ओके, तो third fragment will be moving with a velocity, जो तीसरा फ्रेगमेंट है वो किस तरफ जा रहा होगा, तो यही मेरा सवाल है, यही मेरा क्वेश्चन है, क्योंकि ये तीन पार्ट में बटा है। चलो अब यहाँ पर हमको लगाना है conservation of linear momentum, conservation of linear momentum, ये हम लोग यहाँ अप्लाई करेंगे। अब ये कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम हम क्यों अप्लाई करेंगे, तो देखो बेसिक रीजन इसका ये है कि यहाँ पर टोटल, अ, एक्सटर्नल फोर्स जीरो है। जो भी कॉलिजन, जो भी यहाँ पर एक्सप्लोजन हुआ है वो due to the internal forces हुआ है, एक्सटर्नल फोर्स का कोई भी प्रभाव यहाँ पे हम लोग देखने को नहीं पा रहे हैं। तो इस वजह से इसका मोमेंटम को कंजर्व करा देंगे, मतलब टोटल मोमेंटम जितना पहले था उतना ही बाद में भी करा देंगे, ठीक है। तो चलो अब हम यहाँ पर शुरू का मोमेंटम देखने के लिए हमको पता पता होना चाहिए कि जो इसका वेलोसिटी है, जो बॉल है, इसका वेलोसिटी कितना है, एक्सप्लोड करने से पहले इसका वेलोसिटी कितना है। तो उसके लिए जो मेरा, अ, हाईएस्ट पॉइंट पे 200 का एक्स कंपोनेंट जो कितना होता है 200 कॉस 60 डिग्री, तो 200 कॉस 60 का वैल्यू हो गया one by two hundred metre per second. ये जब प्रोजेक्टाइल मोशन हम लोग पढ़ रहे थे तो उसमें बात की थी कि हाईएस्ट पॉइंट पे पार्टिकल का केवल एक्स वाला वेलोसिटी ही बचता है, बाकी वाई वाला वेलोसिटी जो भी रहे शुरू में वो ऊपर जाते जाते जीरो हो जाता है, ठीक है। तो कॉलेज, अ, एक्सप्लोजन से पहले जो, अ, cannon ball है वो कितना से चल रहा है, वो चल रहा है 100 मीटर पर सेकेंड से, और इसका मास कितना है, थ्री एम। ओके, तो इसको हम लोग किधर जाते हुए देख रहे हैं, एक्स डायरेक्शन में। अब जब कोलिजन एक्सप्लोजन हो गया तो एक्सप्लोजन होने के बाद एक पार्टिकल ऊपर चल गया जिसका मास एम था, कितना से, 100 मीटर पर सेकेंड से, ये गया वाई में। एक पार्टिकल चला गया नीचे, कितना से, 100 मीटर पर सेकेंड, इसका भी मास एम था और ये जा रहा था माइनस वाई एक्सिस में। और तीसरा पार्टिकल हमको नहीं पता है किधर गया, लेकिन मास एम है और मान लो वेलोसिटी we है। अब इस वी के बारे में हमको कुछ भी नहीं पता है। तो टोटल मोमेंटम पहले का कितना होगा, पहले का मोमेंटम हो जाएगा mass into velocity equal to final momentum कितना हो जाएगा, देखो मास इंटू वेलोसिटी, लेकिन डायरेक्शन अलग है। ये आई था, आई कैप मतलब एक्स में जा रहा था ये, ठीक है। तो हम लोग इसको ऐसे लिखेंगे three M into hundred I cap, क्योंकि ये एक्स डायरेक्शन है। दूसरा वाला हो जाएगा M into hundred J cap, तीसरा वाला हो जाएगा plus M into hundred but minus J cap, और चौथा वाला के बारे में मेरे को कुछ भी नहीं पता, बस मास इंटू वेलोसिटी रख दो। देखो हर जगह से एम कट जाएगा, ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड आई कैप, ये हो जाएगा हंड्रेड जे कैप, ये हो जाएगा माइनस हंड्रेड जे कैप, और ये हो जाएगा वी। तो ये आपस में कट जाएगा, तो फाइनली जो मेरा वी आएगा that will be equals to three hundred I cap. Okay, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी देखिए, three hundred metre per second in the horizontal direction, I cap का मतलब वही हो गया एक्स डायरेक्शन। तो 300 मीटर पर सेकेंड से horizontal direction में ये मूव करेगा। ये पूरा डिटेल्ड सॉल्यूशन है, आई होप आप ये समझ पाए होंगे। Thank you.